दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं मिस्टर Richard templar के book the rules of money से रूल नंबर 33 के बारे में। और रूल नंबर 33 हमें समझाता है कि ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि अमीर बनने के लिए हमें अपना बिज़नेस ही करना चाहिए। जी हाँ, नौकरी करके भी अमीर बना जा सकता है और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो नौकरी करके भी अमीर बन जाते हैं। आप देखेंगे कि आजकल ऐसा एक ट्रेंड बना हुआ है और हर जगह ऐसी बातें की जाती हैं कि आपको अमीर बनने के लिए अपना खुद का ही बिजनेस करना होगा, आप किसी और के लिए, किसी दूसरे के लिए काम करके कभी अमीर नहीं बन सकते। तो जब आप इस तरह की बातें सुनते हैं तो आपके मन में भी ये सवाल ज़रूर आता है कि क्या सच में नौकरी करके अमीर बना जा सकता है या नहीं। तो यहाँ पे ये नियम हमें यही समझाता है कि हालांकि ये बात काफ़ी हद तक सही है कि अगर आप आंख मूंद कर दूसरों के लिए ही काम करते रहे जीवन भर तो शायद आपके लिए अमीर बनना बहुत ही मुश्किल होगा। लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं है कि अगर आप खुद का बिज़नेस करते हैं, खुद का बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो आप अमीर बन ही जाएंगे। इस बात की भी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि आपने अपने आसपास ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो कि अपना खुद का छोटा मोटा बिजनेस कर रहे हैं और काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं। और कई बार वो ये सोचते हैं कि जो लोग नौकरी कर रहे हैं वे उनसे ज़्यादा सुखी हैं, उनसे ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि उनके पास एक इनकम सोर्स है और उन्हें हर महीने के लिए कुछ ज़्यादा चिंता नहीं करनी पड़ती। वे समय से अपने ऑफिस जाते हैं, अपने काम पे जाते हैं और उनके पास एक नौकरी की सुरक्षा है, उनके पास एक इनकम की गारंटी है और उन्हें हर महीने इनकम मिल जाती है, जिससे उनके सारे खर्चे अच्छे से पूरे हो पा रहे हैं। इस तरह से अगर आप ओपन माइंड से, खुले दिमाग से, ध्यान से देखें तो नौकरी करने के सच में अपने कुछ ज़बरदस्त फ़ायदे हैं। नौकरी करने पे आपको तुरंत इनकम मिलना शुरू हो जाता है, जबकि आप देखेंगे कि बिजनेस करने में आपको प्रॉफिटेबल बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। और कई बार जब कोई नया बिजनेस शुरू होता है तो उसको एक साल, दो साल, तीन साल भी लग जाते हैं जब तक वो प्रॉफिट नहीं कमा पाता है, और इन तीन सालों में उसे काफ़ी ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप खुद का बिजनेस शुरू करके अमीर बन ही जाएंगे। जी हाँ, आप इस बात को अच्छे से समझ लीजिए, खुले दिमाग से समझ लीजिए कि अगर आप खुद का भी बिजनेस शुरू करते हैं तो भी आपको काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करने की ज़रूरत है, काफ़ी ज़्यादा आपको संघर्ष करने की ज़रूरत है, बहुत सारे प्रॉब्लम को फेस करने की ज़रूरत है। तो अगर आपका माइंडसेट बिजनेस के सारे चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार है और आप पूरे जी जान से अपने बिजनेस को करने के लिए रेडी हैं तो आप बिजनेस शुरू कर सकते हैं और अमीर बन सकते हैं। लेकिन अगर आपका माइंडसेट बिजनेस के इन सारे चैलेंजेस को फेस करने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं है, अगर आप बिजनेस के सारे दबाव को नहीं झेल सकते और अगर आपके पास मजबूरी है कि आपको तुरंत इनकम चाहिए, तो आपके लिए नौकरी एक अच्छा विकल्प है, बेहतर विकल्प है। और आप देखेंगे कि बहुत सारे लोगों के लिए नौकरी की सुरक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे उनके परिवार को एक फिक्स्ड इनकम मिलती है जिनसे उनके सारे खर्चे पूरे होते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस बुक के शुरुआती लेसन में हमने देखा हुआ है कि अमीर बनने के लिए ज़रूरी ये है कि आपके पास अपनी दौलत की परिभाषा होनी चाहिए कि आपके लिए दौलत का मतलब क्या है और आपके पास एक प्लान होना चाहिए कि आप उस दौलत को कैसे हासिल करेंगे। और ज़रूरी नहीं है कि आपको वो बिज़नेस ही करके हासिल कर सकते हैं, आप नौकरी के साथ भी प्रॉपर तरीके से बचत, निवेश और इस तरह की प्लानिंग करके भी आप अमीर बन सकते हैं। आप सोच के देखिए कि अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको किसने रोका है कि आप एक कोई प्रॉपर्टी ना खरीदें और उस प्रॉपर्टी को आप रेंट में चढ़ाकर वहाँ से रेंट के इनकम ना कमाएं। आपको ऐसा किसने मना किया हुआ है? किसी ने मना नहीं किया हुआ है। आप बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई नौकरी करते हैं तो वहाँ पे जो भी आप टाइम देते हैं उसके बाद से जो टाइम बच जाता है उस टाइम में भी आप अपना कोई साइड बिजनेस कर सकते हैं। और साइड बिजनेस अब एक बार प्रॉफिटेबल बन जाता है और नौकरी से ज़्यादा इनकम देने लगता है तो आप फुल टाइम में उस बिजनेस पे फोकस करके बिजनेस के फील्ड में उतर के ज़्यादा तेज़ी से दौलत कमा सकते हैं। तो आपको यहाँ पे किसी ने रोका नहीं है कि आप नौकरी करके अमीर नहीं बन सकते। और जो लोग ये कह रहे हैं कि आप नौकरी करके अमीर नहीं बन सकते वे गलत नहीं कह रहे हैं। अगर आप आंख मूंद के अपनी नौकरी करते रहे और जो खाली समय है उसका सही से इस्तेमाल नहीं करते हैं, अगर आप प्रॉपर बचत और प्लानिंग नहीं करते हैं तो चाहे आप नौकरी करें या बिजनेस करें, दोनों ही जगह पे आप फेल हो सकते हैं, दोनों ही जगह पे आपको संघर्ष ही करना पड़ेगा। और अगर आप चाहे बिजनेस करें या फिर नौकरी करें, दोनों ही जगह पे अगर आप प्रॉपर प्लानिंग करते हैं, फाइनेंशियल डिसिप्लिन रखते हैं और सही तरह से बचत और निवेश की प्लानिंग करते हैं और आगे बढ़ने के बारे में सोचते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप दोनों ही जगह पे अमीर बन सकते हैं। तो इसलिए आप इस रूल नंबर 33 को ध्यान से समझिए। और आज से अगर कोई ये कहता है कि आप नौकरी करके अमीर नहीं बन सकते तो बस आप उसे इग्नोर करने की ज़रूरत है। आपको अपना माइंड ओपन रखने की ज़रूरत है और उसकी बातों को आपको ब्लाइंडली फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आपको देखने की ज़रूरत है कि आपके अपने वेल्थ की परिभाषा क्या है और आपके पास प्लान क्या है। अगर आपके पास प्लान है तो आप उस प्लान पे काम करते रहिए और दूसरे क्या कह रहे हैं इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आपको ज़बरदस्ती बिजनेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपका माइंडसेट रेडी नहीं है तो। अगर आपका माइंडसेट रेडी है तो ही आप बिजनेस शुरू करिए, क्योंकि बिजनेस में नो डाउट नौकरी से बहुत ही ज़्यादा चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। और अमीर बनने के लिए 100% गारंटी ना तो नौकरी में है और ना ही बिजनेस में। आप दोनों ही जगह पे अमीर बन सकते हैं और दोनों ही जगह पे आप संघर्ष कर सकते हैं। फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आपका नौकरी करते हुए माइंडसेट क्या है, आप किस तरीके से पैसे को मैनेज कर रहे हैं, किस तरीके से अपना घर चला रहे हैं, किस तरीके से आप बचत और निवेश कर रहे हैं और किस तरह से आप कोई इन्वेस्टमेंट या फिर एसेट्स या फिर प्रॉपर्टी बना रहे हैं या फिर साइड बिजनेस कर रहे हैं। और इसके अलावा अगर आप खुद का बिजनेस करते हैं तो वहाँ पर भी आपका माइंडसेट होना चाहिए, वहाँ पर भी आपको फाइनेंशियल डिसिप्लिन होना चाहिए कि आप किस तरीके से अपने प्रॉपर बिजनेस को संभाल रहे हैं, जो भी प्रॉफिट हो रहा है उसे आप किस तरह से यूज कर रहे हैं, किस तरह से आप ग्रो कर रहे हैं। तो दोस्तों अगर रूल नंबर 33 को समराइज किया जाए तो रूल नंबर 33 हमें समझाता है कि हमें अपना माइंड ओपन रखने की ज़रूरत है। और दूसरे लोग जो ये बातें कर रहे हैं कि आप नौकरी करके अमीर नहीं बन सकते, आपको इस तरह की बातों को ओपन माइंड से सोचने की ज़रूरत है कि ये पूरी तरह से सच नहीं है। आपको रियलिटी यानी वास्तविकता को समझने की ज़रूरत है कि वास्तव में अगर आप आंकड़ों को देखें तो दस में से नौ बिजनेस अगले तीन साल के अंदर ही फेल हो जाते हैं। और फेल होने का सबसे बड़ा कारण ये होता है कि लोग मोटिवेटेड होकर बिजनेस तो शुरू कर देते हैं, लेकिन जो बिजनेस के अंदर आने वाले चैलेंजेस हैं उसे वो फेस नहीं कर पाते, उसे वो सही ढंग से संभाल नहीं पाते और अंत में वो गिव अप कर देते हैं और वो बिजनेस फेल हो जाता है। तो बिजनेस में भी आप देखेंगे कि नाइन्टी परसेंट फेलियर रेट है और यही हाल नौकरी का भी है कि नौकरी करने वाले भी दस में से नौ लोग एवरेज लाइफ ही जी पाते हैं और लगभग दस में से कोई एक आदमी ही नौकरी करके अमीर बन पाता है। और वो इसलिए बन पाता है क्योंकि उसके पास प्रॉपर प्लान होता है और वो अपने प्लान पे काम करता जाता है। तो इसलिए यहाँ पे ये ज़रूरी है कि आपके पास अपना खुद का एक फाइनेंशियल प्लान, एक वेल्थ प्लान होना चाहिए और उस प्लान पे आपको इनफ हार्डवर्क करना होगा। और अगर आप वहाँ पे का, काम करते जाते हैं, ग्रो करते जाते हैं, तो आप चाहे नौकरी करें चाहे बिजनेस करें, आपको अमीर बनने से कोई रोक नहीं सकता। तो दोस्तों आई होप कि आप इस रूल नंबर थर्टी थ्री के जो मैसेज है उसको सही तरह से समझ पा रहे होंगे और आप इस बात को अच्छे से समझ चुके होंगे कि ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको अमीर बनने के लिए बिजनेस ही करना होगा, आप नौकरी करते हुए भी अमीर बन सकते हैं। हालांकि इस वीडियो के थ्रू ना तो मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूं और ना ही आपको डीमोटिवेट कर रहा हूं, बस आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप अपना दिमाग खुला रखें, अपना माइंड ओपन रखें और समझें कि वास्तव में क्या सही है और क्या गलत है आपके लिए। और आपको दूसरों को कॉपी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको अपने खुद के माइंडसेट को समझने की ज़रूरत है कि आप किस चीज़ के लिए रेडी हैं और किस चीज़ के लिए रेडी नहीं है, क्या आपको करना चाहिए और क्या आपको नहीं करना चाहिए। ये आपका खुद का डिसीजन होना चाहिए, ना कि किसी और के प्रभाव में आके आपको बिजनेस शुरू करना चाहिए, क्योंकि बिजनेस फेल होने पे आप खुद और आपके परिवार भी दुखी हो सकते हैं। और अगर आप वहाँ पे उठ के वापस खड़े नहीं हुए तो आप बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। तो ये ज़रूरी है कि आप जब भी इस तरह कोई डिसीजन लें और जब भी आपके मन में इस तरह कोई थॉट आए कि क्या सच में नौकरी करके अमीर बना जा सकता है या नहीं, तो आप इस नियम को ध्यान से समझें। और ये नियम आपको यही बताता है कि ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आपको अमीर बनने के लिए हमेशा बिजनेस करने की ही ज़रूरत है, आप नौकरी करते हुए भी अमीर बन सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको आज का ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि आप हमारे आने वाले वीडियोज़ को मिस ना कर सकें। और अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।